Hello guys, welcome back to my channel Fatima quick review. Here is my another video जो कि है hair fall. आज मैं आपको hair fall का, जिस जिसको hair fall का मसला है वो मसला दूर करना बताऊंगी और ये बहुत बेस्ट ऑयल है। आज मैं आपको kalonji और methidana से, इन दोनों इंग्रेडिएंट से hair oil बनाना सिखाऊंगी। ये आपको दिख रहा होगा पैराशूट ऑयल। इसके लिए आपको 100% प्योर coconut oil चाहिए। अगर आप चाहें तो ज़ैतून का तेल और सरसों का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। तो इससे पहले मुझे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें and please don't forget to subscribe my channel. Video end तक ज़रूर देखिएगा, इसमें आपके लिए बहुत सी मालूमात है। और ये आजकल हर एक बच्चियों को मसला हो रहा है कि उनके बाल गिर रहे हैं हार्मोन्स की प्रॉब्लम की वजह से और अलग अलग वजूहात की वजह से, जिसकी वजह से बाल उनके गिर रहे हैं। जिसको भी गंजपन का मसला है उसका ये गंजपन का मसला भी दूर हो जाएगा और बहुत बेस्ट ऑयल है। तो चलते हैं और अपना hair oil बनाना मैं आपको बताती हूँ kalonji और मेथी जी। तो मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करती हूँ। तो सबसे पहले आपको करना ये है कि ये जो methidana है और kalonji, इन दोनों को आपको पीस लेना है, सही है। इसको आप ग्राइंडर में पीस लेंगे। तो मैंने अपना एक जगह पे जार में पीस के रखा हुआ है, एक छोटी सी बोतल में इसको मैंने बना के रख लिया है क्योंकि ये मैं ख़ुद भी इस्तेमाल करती हूँ। तो जब भी ख़त्म हो जाता है अगर, तो फिर मैं इसको यूज़ कर लेती हूँ। अब इसके लिए आपको करना ये है कि एक आपको कंटेनर लेना है, छोटा सा बॉक्स, जिसमें मैं ये तेल डालूँगी। ये पैराशूट का ऑयल है, आपके पास कोई सा भी अवेलेबल हो आप वो डालिएगा। मेरे पास ये पैराशूट का 100% प्योर coconut oil है, आप वो यूज़ कर लें। इसके बजाय आप सरसों का तेल भी इस्तेमाल कर सकती हैं। तो अब मैं इसके अंदर डालूँगी हाफ कप तेल। मैं मतलब हाफ कप का बनाऊँगी, सही है। हाफ कप का मैं ऑयल डाल रही हूँ। ये मैंने डाला हाफ कप ऑयल। अब मैं इसके अंदर क्या डालूँगी, मैंने जो पीस के रखा हुआ था methidana और kalonji, सही है। इसको अच्छी तरह आप पीस लीजिएगा, क्योंकि अगर आप इसको अलग अलग पीसेंगे, methidana को और kalonji को, दोनों को अलग अलग पीसिएगा, क्योंकि दोनों की टाइमिंग मुख्तलिफ है। ये ज़्यादा जल्दी पिस जाता है मगर methidana काफ़ी टाइम लेता है पीसने में। तो इसलिए कोशिश करें कि दोनों को अलग अलग पीस लें। तो इस तरीके से अच्छी तरीके से ये पिस जाएगा। Then आपको ये करना है कि मैं इसमें 2 टेबल स्पून भर के, सही है, 2 टेबल स्पून भर के मैं इस तेल के अंदर ये डालूँगी।
ये मैंने डाल लिया और आप इसको अच्छी तरह मिक्स करिएगा, सही है। तो ये इस फॉर्म में आ जाएगा। अच्छी तरह आप इसको मिक्स करिएगा। ये देखें, आपको मैं इसका टेक्सचर भी दिखा रही हूँ। तो मैंने बहुत इसको फाइन पीसा था। methidana काफ़ी टाइम लेता है, इससे आपके hair fall जो भी है वो गिरना बंद हो जाएंगे और बहुत फ़र्क पड़ेगा, आपके बालों में भी बहुत अच्छा ग्लो आएगा। अब ये पीस के आप इसको इसमें डाल के रख दें। अब आप क्या करेंगे, इसके बाद क्या करना है, सबसे मेन इसका है पार्ट जो कि आपको 2-3 वीक्स के लिए इसको टाइट कंटेनर में मतलब बंद करके आप इस बॉक्स को किसी भी विंडो की साइड पे रख दीजिएगा, सही है, जहाँ पे आपकी सनलाइट पड़ती हो, जहाँ भी आपकी सनलाइट पड़ती हो आप वो जो है ये वाला कंटेनर उस जगह पे 2-3 वीक्स के लिए रखेंगे। तो उसके बाद ही आप ये इस्तेमाल करिएगा, उससे पहले इस्तेमाल नहीं करिएगा क्योंकि फिर आपको ये फ़ायदा नहीं देगा। इसलिए बेस्ट रिज़ल्ट के लिए आपको ज़रूरी है कि आप ये कंटेनर सनलाइट की जगह पर रखें जहाँ पे सनलाइट पड़ती हो, चाहे वो विंडो की साइड हो, चाहे आपकी गैलरी हो, जहाँ भी सनलाइट आती हो वहाँ आप ये रख के छोड़ दें 2-3 वीक्स के लिए। उसके बाद आप ये इस्तेमाल करिएगा बालों में और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको फ़र्क पड़ा या नहीं, क्योंकि मुझे इससे बहुत फ़र्क पड़ा है। Then मैंने इसीलिए इसको अगेन बनाया है और मैं ये ख़ुद भी इस्तेमाल करती हूँ और मैं कोशिश करती हूँ कि मैं अपने व्यूअर्स को जो है वही बताऊँ चीज़ जो कि मेरे लिए भी फ़ायदा हो और आप लोगों के लिए भी फ़ायदा हो, मैं वही चीज़ बताती हूँ। तो मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी और इसी तरीके से मुझे दुआओं में याद रखिएगा। Thank you so much.